अरे हो क्या रहा है भाई, ये मेरे सरसों के खेत में हो क्या रहा है आखिर? चलिए दिखाते हैं हमारे सरसों के खेत में आखिर में हो क्या रहा है। चलिए ले चलते हैं, दिखाते हैं आखिर में हमारे सरसों की खेत में हो क्या रहा है। क्या हो रहा है हमारे सरसों की खेत में? क्या हो रहा है?
दया कुछ ना कुछ तो गड़बड़ जरूर है।
चलिए आप लोगों को दिखाते हैं कि हमारी सरसों की खेत में हो क्या रहा है। आखिर चल क्या रहा है मेरे सरसों की खेत में? अरे साथियों, ये तो मेरे सरसों की खेत में माहो का अटैक हो चुका है। अब तो इसको बचाना ही होगा, नहीं तो मेरी सारी फसल खत्म हो जाएगी। साथियों, इसका तो कुछ न कुछ उपाय करना होगा, नहीं तो मेरी सरसों की सारी फसल नष्ट हो जाएगी। नमस्कार किसान साथियों, आज मैं बताऊंगा आप लोगों को, जब आपके सरसों की खेत में माहो का अगर असर हो गया हो तो उस पे किन दवाओं का
प्रयोग करना चाहिए। और दवा की पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। और जो किसान भाई इस चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि नई वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। माहो से बचाने के लिए किसान भाइयों, हम इन दवाओं का प्रयोग कर सकते हैं। इसमें पहला दवा इमिडाक्लोप्रिड सत्तर परसेंट डब्ल्यू जी की चार ग्राम की मात्रा को पंद्रह लीटर के पंप में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आप दूसरा दवा थाईमेथॉक्सम पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी की दस ग्राम की मात्रा को पंद्रह लीटर की पंप में इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और तीसरी दवा है थाईमेथॉक्सम पचहत्तर परसेंट एस जी की छः ग्राम की मात्रा को पंद्रह लीटर की पंप में इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और चौथी दवा है किसान भाइयों इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट एस जो कि लिक्विड फॉर्म में आती है, जिसकी 20 से 25 एम एल की मात्रा को 15 लीटर की पंप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, इनमें से किसी भी एक दवा का आप इस्तेमाल करके आप अपने सरसों से माहो को ख़त्म कर सकते हैं। तो यह जानकारी किसान भाइयों दूसरे किसान भाइयों को भी अवश्य शेयर करें ताकि उनको भी यह लाभ मिल सके। धन्यवाद।